हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग PPF investment के बारे में डिस्कस करेंगे। ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट व्हीकल है जो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट रहता है। हम इस वीडियो में इसका Benefits के बारे में देखेंगे, इसमें इन्वेस्ट कैसे करना है वो हम देखेंगे और इसको पीपीएफ को यूज़ करके हम लोग कैसे पैसा कमा सकते हैं उसके बारे में डिटेल डिस्कशन रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ पीपीएफ में कुछ लिमिटेशंस भी रहते हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और at the end of the video में मेरा खुद का PPF account आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, उसका ड्रॉबैक्स और लिमिटेशन सब कुछ देखेंगे। अभी पीपीएफ का Benefits देख लेते हैं। मेन बेनिफिट है इसमें आपको जो रिटर्न्स मिलता है वो कम्प्लीटली टैक्स फ्री रहते हैं। जो भी अमाउंट आपको मैच्योरिटी के बाद मिलता है वो टैक्स फ्री रहता है, उसमें कुछ भी टैक्स आपको देना नहीं पड़ता है। तो आपका investment fully secured, risk free and tax free रहता है। आपका इसमें बेटर Interest Rate मिलता है देन एफडी। वो आगे जाके हम कितना Interest Rate है वो डिस्कस करेंगे। ये हर क्वार्टरली रिव्यू होता है। करेंटली जो एफडी का रेट चल रहा है वो आप जानते हैं कितना चल रहा है बैंक में, उस हिसाब से आपका पीपीएफ में करंटली 7.9% रेट ऑफ इंटरेस्ट इस क्वार्टर में चल रहा है। टैक्स रिबेट मिलता है आपको सेक्शन 88 के अंदर, जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट लिमिट आपका 1.5 लाख होता है। आगे जाके इस वीडियो में हम डिटेल डिस्कस करेंगे वो टैक्स बेनिफिट आप कैसे मिल सकता है और आपका मैक्सिमम अमाउंट और मिनिमम अमाउंट इन्वेस्टमेंट का क्या होने वाला है। तो ये आप देख सकते हैं मेरा SBI account का PPF account का स्टेटमेंट, जहां पे क्लियरली मेंशन रहते हैं आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट उस ईयर में कितना रहने वाला है, आपका मैच्योरिटी अकाउंट का डेट वो मेंशन रहता है, कौन सा डेट में आपका अकाउंट मैच्योर करेगा, और आपका पूरा डिटेल्स ये स्टेटमेंट में रह, मेंशन रहता है, जिसको आप नेट बैंकिंग में लॉगिन होके खूब बहुत इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैच्योरिटी डेट यहाँ पे क्लियरली मेंशन रहते हैं और कब आप ओपन, अ, किए हैं अकाउंट, रेट ऑफ इंटरेस्ट सब कुछ मेंशन रहते हैं। और ये देखिए मैंने 500 रुपीज़ से ये अकाउंट चालू किया था डिपॉजिट करके। आप भी 500 रुपीज़ या उससे ज़्यादा अमाउंट देके कभी भी PPF account चालू कर सकते हैं। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और जुड़े रहिए trade stock live in Hindi channel.
उसके बाद हम देख लेते हैं eligibility. Eligibility होने के लिए आपको मेन रेसिडेंट इंडियन होना है, इंडिविजुअल, और उसके बाद आप वन पर्सन एक ही अकाउंट खोल सकते हैं। आप मल्टीपल बैंक में मल्टीपल अकाउंट नहीं खोल सकते हैं। अगर आप वन इंडिविजुअल है, आपका एक पैन कार्ड है, तो आप एक ही अकाउंट के लिए एलिजिबल है PPF account के लिए।
आप ऑन बिहाफ ऑफ माइनर आप account खोल सकते हैं जहाँ पे आप गार्जियन रह सकते हैं, ठीक है। आप अपना बेटा बेटी और किसी भी माइनर के अगेंस्ट में आप account खुलवा सकते हैं, ठीक है। और account आप कहाँ पे खोलेंगे, इसके लिए आप कोई भी राष्ट्रायत्त बैंक या आप कोई भी प्राइवेट सेक्टर बैंक में ओपन कर सकते हैं। राष्ट्रायत्त बैंक के अंतर्गत आपका SBI, PNB, इसमें आप account खोल सकते हैं। और प्राइवेट बैंक के अंदर आप ICICI, HDFC bank, Axis bank, ये सब जो भी बैंक आपको अच्छे लगे वहाँ पे आप खोल सकते हैं। इसमें आ, कुछ ऐसा नहीं है कि ये बैंक अच्छा है वो बैंक अच्छा है, क्योंकि Interest Rate ये गवर्नमेंट तय करता है। तो आप कोई भी जिस बैंक में भी आपका खाता है, जिस बैंक को आप बिलीव करते हैं, वहाँ पे जाके PPF account खोल सकते हैं। तो देख लेते हैं इसका मेन फीचर्स। पीपीएफ में मेन जो फीचर्स है, आप मिनिमम 500 रुपीज से आप स्टार्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम अमाउंट आपका 1.5 लाख तक आप पर फिनेंशियल ईयर में डिपॉजिट कर सकते हैं। आप अगर उससे ज़्यादा करते हैं 1.5 लाख से तो उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। मिनिमम वन टाइम आप डिपॉजिट कर सकते हैं या फिर 12 टाइम आप डिपॉजिट करते हैं, कर सकते हैं एक फिनेंशियल ईयर में। मेरे मानना है आप एक बार में ही दीजिए तो आपको पूरा ईयर का जो इंटरेस्ट है वो आपको मिलेगा, लेकिन आप मंथली करके भी 12 इंस्टॉलमेंट में पेमेंट कर सकते हैं। डिपॉजिट आप बैंक में कैश दे सकते हैं, चेक दे के दे सकते हैं या फिर ऑनलाइन ट्रांसफर भी कर सकते हैं, नॉर्मल नेट बैंकिंग अगर है तो, ठीक है। और यहाँ पे Interest Rate जो है वो क्वार्टरली रिव्यू होता है, जो मैं आपको पहले स्लाइड में बोला था। तो वहाँ पे आपका करेंटली रेट जो रेट चल रहा है वो 7.9% है। आगे जाके ये बढ़ भी सकते हैं और घट भी सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। जब भी ये अनाउंस होता है हर क्वार्टर में तो आप लोगों को उसमें ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। और ये जो Interest Rate है वो मिनिमम जो बैलेंस आप फिफ्थ, एक मंथ का फिफ्थ से लेके एंड तक जो मिनिमम बैलेंस रहेगा उसके ऊपर कैलकुलेट होगा। तो आप अगर कोई अमाउंट डिपॉजिट करना चाहते हैं तो कोशिश कीजिए मंथ का वन से लेके फाइव के पहले ही वो अमाउंट आप बैंक में दे दे, अपना PPF account में ट्रांसफर कर दे। तो चलिए maturity period देख लेते हैं। इसमें लॉक इन पीरियड रहते हैं। Lock in period 15 full financial year का रहता है, ये ज़रा ध्यान देने की बात है, 15 इयर्स नहीं, 15 फुल फाइनेंशियल ईयर्स, ठीक है। वो एग्जाम्पल मैं देता हूँ। और उसके बाद एक्सटेंड कर सकते हैं 15 इयर्स के बाद एवरी 5 इयर्स में। एग्जाम्पल की तरफ से आप अगर account ओपन करते हैं फर्स्ट अगस्त 2019 में, तो आपका फाइनेंशियल ईयर कैलकुलेट होगा फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेके, और जो मैच्योरिटी होगा वो होगा फर्स्ट थर्टी फर्स्ट मार्च 2035। तो ये 15 फुल फाइनेंशियल ईयर आपका होगा। Maturity vallu और Withdrawal फैसिलिटी क्या है, ये बड़ा क्वेश्चंस रहते हैं हम हम लोगों को कि 15 इयर्स के पहले हम उससे कुछ विड्रॉ अमाउंट कर सकते हैं कि नहीं, लोन फैसिलिटी क्या है, premature withdrawal क्या है, वो सब के बारे में अब मैं आपको बताऊंगा। इसमें आप लोगों को, आप लोगों के लिए मैं देखा, देखा एक Withdrawal जो अमाउंट है वो एक चार्ट में मैं ड्रॉ किया हूँ, एक से लेके 16 फुल फाइनेंशियल ईयर तक। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो आप थर्ड फाइनेंशियल ईयर से लेके, थर्ड फुल फाइनेंशियल ईयर से लेके सिक्स्थ फुल फाइनेंशियल ईयर तक आप लोन के लिए एलिजिबल बन जाते हैं। आप लोन ले सकते हैं तब अपना PPF account में। लोन के ऊपर आपको कुछ इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। वो इंटरेस्ट आपको क्या होता है? वो इंटरेस्ट होता है आपको जो गवर्नमेंट जो देते हैं, वो फाइनेंशियल ईयर के लिए जो भी गवर्नमेंट आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट देते हैं उससे प्लस टू परसेंट ऐड करके आपको लोन का इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है। अगर गवर्नमेंट का Interest Rate एट है तो आपको चुकाना पड़ेगा टेन परसेंट लोन, लोन के ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट। और सेवेंथ ईयर से लेके आपका फुल जितना तक भी मैच्योरिटी सिक्सटीन इयर्स तक आप हर साल, हर फिनेंशियल ईयर में आप एक बार Partial withdrawal कर सकते हैं, उसको हम बोलते हैं Partial withdrawal. ये भी आपका जो अमाउंट रहता है उसका थर्टी फोर्टी परसेंट रहता है, वो आपको डिटेल्स में बैंक वाले जब आप विड्रॉ करने के लिए जाएंगे तो आपको डिटेल्स बता देगा। अभी देखते हैं Maturity valu कितना रहता है। आपने थंब लोग थंबनेल्स में देखे ही होंगे वीडियो के कि 44 लैक्स तक आपको मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप पर्टिकुलरली डेढ़ लाख अमाउंट, डेढ़ लाख रुपीस आप अगर बैंक में PPF account में आप हर फाइनेंशियल ईयर जमा करते हैं तो उसका Maturity valu आपका लगभग 44 लैक्स हो सकता है। देखिए, आप गूगल में जाइए और कोई भी पीपीएफ लो कैलकुलेटर बोल के सर्च दीजिए तो आपको बहुत सारा कैलकुलेटर मिल जाएगा। यहाँ पे मैं एच टी टी पी एस जो आपको एड्रेस दिया गया है वो, वो कैलकुलेटर यूज़ किया हूँ, जो जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। आप देख सकेंगे। यहाँ पे मैं, हम लोग एट परसेंट लेके लगभग कैलकुलेशन किए हैं तो 44 लैक्स इसका मैच्योरिटी अमाउंट निकलता है। और इस चार्ट में आप देख सकते हैं टेबल में लोन अमाउंट और Withdrawal अमाउंट भी दिया गया है। आप वीडियो को पॉज करके ये देख सकते हैं। नाउ मेन जो काम है कि हम लोग PPF account ओपन कैसे करें। देखिए, ओपन करने का दो मेथड है। फर्स्ट प्रोसेस है आपको फिजिकल। फिजिकल प्रोसेस में आपको विजिट करना पड़ेगा फिजिकली बैंक में या Post Office में जाके फॉर्म ए भरना है जो पीपीएफ रिलेटेड फॉर्म है। उसके साथ आपका दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगेगा, आपका पैन कार्ड मैंडेटरी है और उसके साथ आपका आइडेंटिटी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ जो आपका आधार, ड्राइविंग लाइसेंस या फिर वोटर आईडी कार्ड है वो सब आपको लगेगा। नॉर्मल बैंक अकाउंट ओपन करने का जो भी प्रोसेस है सेम रहेगा। एक दिन में PPF account ओपन हो जाता है।
सेकंड प्रोसेस है कम्प्लीटली ऑनलाइन। बहुत सारा बैंक अपना अगर आपको अगर नेट बैंकिंग फैसिलिटी दे रहे हैं तो नेट बैंकिंग में ही आप लोग PPF account ओपन कर सकते हैं। और ऑनलाइन में एक सुविधा है कि ऑलरेडी बैंक के पास केवाईसी आपका रहता है तो वो लोग ऑनलाइन माध्यम से बहुत ही जल्दी अब घर बैठ के ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे मेरा स्क्रीनशॉट दिया गया है ICICI Bank का। आप नेट बैंकिंग में लॉगिन होके PPF account जो ब्लू करके मैं मार्क किया हूँ वहाँ पे जाके आप ओपन कर सकते हैं अपना PPF account. अगर आपका अकाउंट PPF account इनएक्टिव हो गया तो उसके लिए पेनल्टी देना पड़ता है, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप एक फिनेंशियल ईयर में मिनिमम डिपॉजिट वो जो 500 रुपीज़ है वो आप नहीं देते हैं तो आपका अकाउंट इनएक्टिव हो जाता है और उस फिनेंशियल ईयर में आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिलता है। तो आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, 500 रुपीज़ मिनिमम आपको जमा करना है। लेकिन अगर आप अकाउंट को फिर से रिवाइव करना चाहते हैं तो आपको पर फिनेंशियल ईयर 50 रुपीज़ देना पड़ेगा और 500 जो मिनिमम अमाउंट है वो भी देना पड़ेगा। इसके मीन्स 550 रुपीज़ देके आप फिर से अपने अकाउंट को रिवाइव कर सकते हैं। premature withdrawal, ये बहुत सारा लोगों को क्वेश्चंस रहता है। जी हाँ, premature withdrawal भी होता है, लेकिन इसके लिए आप एलिजिबल रहेंगे only after five financial years. Five complete financial year के बाद ही आप लोग premature withdrawal कर सकते हैं। इसके ऊपर भी कुछ कंडीशंस हैं, जैसे कि आप लोग कुछ कुछ कंडीशंस में ही वो premature withdrawal कर सकते हैं, जैसे कि अगर सीरियस इलनेस हो गया आपका फैमिली मेंबर का, या फिर आप कुछ हायर एजुकेशन के लिए प्लान कर रहे हैं आपका, या फिर आपका कुछ फैमिली मेंबर का, आपका किड्स का, तो आप लोग बैंक में जाके एप्लीकेशन देके उस वो premature withdrawal कर सकते हैं। ठीक है, यही था पीपीएफ के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, अगर मेरा एफर्ट आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। यहाँ पे बहुत सारा मैं वीडियो लाने वाला हूँ फिनेंशियल फ्रीडम के लिए, और वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।